क्या है AajKiBaat? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो AajKiBaat मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. अक्टूबर का महीना इस बार अपने देश के लिए, अपने देश की सियासत के लिए दोस्तों काफी महत्वपूर्ण बनता जा रहा है। ऐतिहासिक महत्व की कुछ घटनाएँ दर्ज हो रही हैं। मैं कई घटनाओं का आपको उल्लेख आपके सामने कर सकता हूँ, लेकिन दो पर मैं आज बात केंद्रित करूँगा। और कैसे ये दो घटनाएँ भारत की जो कंटेम्पोरेरी जो politics है, जो आज की मौजूदा जो राजनीति है, उसमें टर्निंग पॉइंट साबित हो रही है, प्रस्थान बिंदु, बल्कि यूँ कहा जाए कि एक मोड़ पैदा वो कर रही हैं, एक ऐसा मोड़ जिससे कि राजनीति जो है जहाँ चल रही थी उससे दूसरी दिशा की तरफ वो, वो, वो मुखातिब हो, होती नजर आ रही है। पहली घटना दोस्तों है 2 अक्टूबर। 2 अक्टूबर वैसे भी भारतीय इतिहास की एक बहुत महत्वपूर्ण घटना है। तो गांधी जयंती के मौके पर bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने अपनी सरकार की तरफ से जो सर्वेक्षण कराया गया था जातिगत संरचना का, जातिवार सर्वेक्षण आप कह सकते हैं, उसके आंकड़ों को उन्होंने, खासकर उसका एक आंकड़ा जो आबादी के हिसाब से संख्या बताता है, उसको पब्लिक कर दिया। तो जातिवार सर्वेक्षण का आंकड़ा पब्लिक किया जाना, बाहर किया जाना भारत में यह पहली बार हुआ। ऐसे सर्वेक्षण तो कुछ और हुए हैं, जैसे कर्नाटक में हुआ था, अपने देश में भी हुआ था, लेकिन कोई पब्लिक नहीं किया गया था। 2011 की जनगणना में जातिवार जनगणना नहीं हुई थी, लेकिन उसके बाद एक सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण कराया गया था और उस सर्वेक्षण का आंकड़ा ये यूपीए रिजीम में किया गया था, वो भी पब्लिक नहीं किया, न तो यूपीए रिजीम ने किया, न तो एनडीए रिजीम ने किया। कर्नाटक सरकार वाला जो आंकड़ा है वो भी नहीं पब्लिक हुआ, लेकिन bihar सरकार देश की पहली सरकार बन गई है जिसने कि जातिवार सर्वेक्षण के आंकड़ों को पब्लिक कर दिया। तो एक तो ये पहली महत्वपूर्ण घटना जो अक्टूबर महीने में दर्ज हुई। दूसरी जो महत्वपूर्ण घटना है 9 अक्टूबर का दिन, देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और मौजूदा सांसद राहुल गांधी ने खचाखच भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक ऐसा सवाल कर दिया।
दलित कितने? मैं आपसे पूछ लेता हूँ इस कमरे में, इस कमरे में दलित कितने हैं?
देखिए, ये मज़ा देखिए। इस कमरे में ओबीसी कितने हैं? हाथ उठा के दिखा दीजिए। देखिए मज़ा।
किससे किया? पत्रकारों से किया, वहाँ बैठे हुए मीडिया से किया और मीडिया के बहाने उन्होंने समूचे देश से किया। और वो सवाल ये था कि आप ही लोग बताइए, असल में जातिवार जनगणना के कॉन्टेक्स्ट में ये बातें चल रही थी और ज़ाहिर है मीडिया भारत का जातिवार सर्वेक्षण या राष्ट्रीय स्तर पर अगर अगली बार जातिवार जातिवार जनगणना होगी तो इस कंसेप्ट के खिलाफ है, इसका वो ज़बरदस्त इसकी, इसका, इसका विरोध करता है। उसका कहना है कि जात की गिनती नहीं होनी चाहिए। मीडिया। तो उन्होंने मीडिया से यह सवाल कर दिया कि आप लोग बताइए कि आप लोगों में एससी कम्युनिटी के कितने लोग हैं। अब ज़ाहिर है प्रेस कॉन्फ्रेंस जो राजनीतिक नेताओं की होती है वहाँ बड़े पत्रकार पहुँचते हैं, मुख्य धारा मीडिया के पत्रकार ज्यादातर पहुँचते हैं जो मान्यता प्राप्त होते हैं। फिर उन्होंने कहा कि एसटी कम्युनिटी के कितने लोग हैं, यानी शेड्यूल ट्राइब्स आदिवासी। फिर उन्होंने कहा कि इसमें ओबीसी कितने हैं, यानी पिछड़े वर्ग के कितने लोग हैं। पता यह चला कि इन तीनों कम्युनिटी से कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महत्व के एक कार्यक्रम को कवर करने के लिए जो लोग गए हैं भारत के मीडिया की तरफ से, उनमें एक भी पत्रकार न तो दलित है, न तो आदिवासी है, न तो ओबीसी है। ओबीसी कम्युनिटी का सिर्फ एक कैमरामैन, उसने हाथ उठाया जब राहुल गांधी ने पूछा तो उन्होंने कहा मैं तो इन माननीय पत्रकारों के बारे में पूछ रहा था, आप तो हैं ठीक है, लेकिन आप आ, मैं इन लोगों से पूछ रहा था जो लिखते हैं, जो बोलते हैं, सवाल उठाते हैं। तो ये दो घटनाएँ 2 से 9 अक्टूबर, 2 और 9 अक्टूबर की, मुझे लगता है कि भारत की राजनीति में इतनी महत्वपूर्ण हो गई हैं कि न केवल इनके रिएक्शन में तरह-तरह की बातें हो रही हैं, बल्कि कैसे इनसे ध्यान हटाया जाए जनता का, समाज का, इसके लिए बहुत सारे फैसले जो सरकार की तरफ से, सत्ताधारी संरचना की तरफ से किए जा रहे हैं, वो भी डाइवर्जन की टैक्टिस नजर आते हैं। ऐसा लगता है कि लोगों का ध्यान हटाने के लिए ताबड़तोड़ फैसले लिए जा रहे हैं, ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं जो अनप्रेसिडेंटेड हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस केंद्रीय विषय पर कोई सत्ताधारी दल का व्यक्ति कमेंट करने को तैयार नहीं है। बिहार में लोग तो कमेंट कर रहे हैं, लेकिन केंद्रीय स्तर पर कमेंट नहीं कर रहे। जातिवार जनगणना का जो प्रश्न है बिहार से उठ गया है। केंद्र सरकार पहले ही कह चुकी है कि हम इसको हरगिज नहीं कराएँगे क्योंकि इससे जात पात फैलता है, जातिवाद को बढ़ा, बढ़ा, बढ़ावा मिलता है। सवाल यह है कि अगर जातिवाद को अब तक बढ़ावा नहीं मिल रहा था, जातिवार जनगणना नहीं हो रही थी 1931 के बाद तो कभी नहीं हुई आजाद भारत में, तो आखिर भारत के मीडिया में एक भी दलित, एक भी आदिवासी, एक भी ओबीसी पत्रकार क्यों नहीं है जो कांग्रेस पार्टी और BJP को कवर करता हो? एक भी संपादक क्यों नहीं है? 2019 में न्यूज़ लॉन्ड्री का आंकड़ा आया था, उसमें भी निर्णयकारी पदों पर कोई नहीं मिला, न दलित, न आदिवासी, न ओबीसी। 2006 में प्रोफेसर योगेंद्र यादव की अगुवाई में एक टीम बनी थी, जितेंद्र कुमार की, अनिल चमड़िया की, उसने सर्वे किया था, दलित, आदिवासी, ओबीसी निर्णयकारी पदों पर नदारत थे। और प्रचंड प्रचंड बहुमत जो था, बल्कि यूँ कहा जाए कि वर्चस्व जो था वो, वो अपर कास्ट के लोगों का था मीडिया में। तो मीडिया के हर हलके में दलित, आदिवासी, ओबीसी कहीं नजर नहीं आएँगे आपको, और नजर आएँगे तो इक्का दुक्का। ये इस देश की असलियत है। इस देश में राष्ट्रपति के पद पर एक दलित बैठ सकता है, एक आदिवासी बैठ सकता है, प्रधानमंत्री भी यदा कदा ओबीसी हो सकते हैं, यदा कदा। लेकिन जो सत्ता संरचना है और सत्ता संरचना का जो अविभाज्य अंग है, सांस्कृतिक जो प्रतिष्ठान है, जो बौद्धिक प्रतिष्ठान है, उनमें दलित, आदिवासी, ओबीसी नदारद। ये जो प्रश्न है, मैं समझता हूँ कि आज की भारतीय राजनीति का केंद्रीय विषय बन गया है और उस केंद्रीय विषय से सत्ता भागने की कोशिश कर रही है। सत्ता संरचना को संचालक जो लोग हैं उसके, वो इससे अपना पीछा छुड़ाना चाहते हैं। अब घटनाएँ जो देश में हो रही हैं, यहाँ तक कि परदेश में भी जो हो रही हैं, उनको भी भुनाने में लगे हुए हैं लोग। टीवी पुरम इस समय उसकी वो देश छोड़कर लगता है कि सब चले गए हैं इजराइल। ये ठीक है कि वो एक भयानक भयानक युद्ध है, जो आतंकी कार्रवाई हमास ने की उसकी तीव्र निंदा पूरी दुनिया ने की, लेकिन अब जो इजराइल कर रहा है उसे भी कैसे कोई इग्नोर कर सकता है? निर्मम निर्मम जो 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 हत्याएँ की जा रही हैं आम लोगों की। तो अब केवल जो मीडिया पुरम है, मैं दोस्तों आमतौर पे गोदी मीडिया शब्द यूज़ नहीं करता क्योंकि ये गोदी नहीं है, ये मीडिया पुरम है। अप्रोप्रिएट शब्द तो मीडिया पुरम है, और टेलीविजन को गोदी मीडिया हम क्यों कहें, वो तो बिल्कुल टीवी पुरम है। वो इनकारपोरेट करता है, वो सारी चीजों को समाहित करता है अपने सांस्कृतिक बोध में, अपने राजनीतिक सोच में और अपने जो मानवीय सरोकार हैं उसमें भी। इसलिए मेरा यह कहना है दोस्तों कि bihar की जो जातिगत जो काउंटिंग जो हुई है, उसका जो आंकड़ा आया है, उसने राजनीति में एक नई घटना के रूप में वो दर्ज हो गया है। और राहुल गांधी का ये सवाल पूछना 9 अक्टूबर को, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। और भारत में, आजाद भारत में मुख्य धारा के राजनीतिक दल के एक इतने बड़े नेता द्वारा ऐसा सवाल पूछा जाना, यह शायद पहली बार हुआ है। मैं समझता हूं कि यह बिल्कुल पहली घटना है। हालांकि यह सवाल हम जैसे पत्रकार तीन दशक से लगातार पूछते आ रहे हैं, तीन दशक से। न जाने कितने टेलीविजन चैनलों पर मैंने ये बात कही होगी, यूट्यूब चैनलों पर भी एक बात कही होगी, लिखा भी होगा। इसके अलावा भी हमने आपको दो दो सर्वेक्षणों की बात कही। अभी न्यूज लॉन्ड्री का सर्वेक्षण 2019 का, 2006 का योगेंद्र यादव और अनिल चमड़िया और जितेंद्र कुमार के सर्वेक्षण की बात की। इसके अलावा मैंने अब आपके सामने बता रहा हूं कि उनियाल साहब ने इसके बारे में सवाल उठाया था, पायनियर के बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार थे और वो दलित आदिवासी ओबीसी नहीं थे, लेकिन उन्होंने भी उठाया इसके बी एन उनियाल साहब। और इसके अलावा दोस्तों देश विदेश से आए हुए बड़े इंटेलेक्चुअल्स, खासकर मैं रॉबिन जेफरी का जिक्र करूंगा, जिन्होंने भारतीय मीडिया पर यह सवाल उठाया कि आश्चर्यजनक है कि इस देश में राष्ट्रपति दलित हो सकते हैं, लेकिन मीडिया में कोई संपादक दलित क्यों नहीं होता है, मीडिया में उनका परसेंटेज क्यों नहीं है, आदिवासी क्यों नहीं है, ओबीसी क्यों नहीं है। यह सवाल उन्होंने भी उठाया था। लेकिन राहुल गांधी के सवाल उठाने से पहले भारतीय मीडिया में, मुख्यधारा मीडिया में यह सवाल नहीं उठाया जाता रहा है, बिल्कुल नहीं उठाया जाता रहा है। सारे संपादक एक होते रहे। जो लोग, मजे की बात है कि जो लोग अल्टरनेटिव मीडिया के प्लेटफॉर्म पर आज राहुल गांधी की तारीफ कर रहे हैं कि उन्होंने एक बहुत बड़ा प्रश्न उठा दिया है मीडिया को लेकर, क्योंकि मीडिया और सत्ता एक एक दूसरे के पर्यायवाची आज आज बन गए हैं। ऐसा लगता है कि खासकर मीडिया की बात, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन टीवी पुरम तो ऐसा लगता है कि मौजूदा सत्ता संरचना का एक टूल किट में कन्वर्ट हो गया है, टूल किट बन गया है। तो ये टीवी पुरम जो है खासकर इसके बारे में जो सवाल उठाया जा रहा है वो सत्ता से जुड़ा सवाल है दोस्तों। और अब मैं आपको बिल्कुल आखिर में अपने इस इस छोटे से वीडियो के मैं ये सवाल उठाना चाहूंगा कि राजनीति में जो अब तक भारतीय जनता पार्टी और मौजूदा सत्ताधारी दल जिस तरह का समीकरण बुन रहे थे, उनको यह लग रहा था कि जनवरी में राम मंदिर का दरवाजा खुलेगा, I mean उन, उसका उसका उद्घाटन होगा। इसके अलावा समाज के स्तर पर बहुत सारे संगठन तमाम तरह की यात्राएं कर रहे हैं, तमाम तरह का पोलराइजिंग जो उनका एफर्ट है वो चल रहा है, समाज को धर्म के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर बांटने का। तो इससे वो बड़े कारगर ढंग से अपनी चुनावी जो नैया है वो पार करा लेंगे। राज्यों के चुनाव होने वाले हैं, उसकी तिथियां घोषित हो चुकी हैं, chattisgarh, madhya pradesh, rajasthan वगैरह वगैरह। लेकिन इसी बीच में जातिवार जनगणना का ये जो प्रश्न उठ गया, इससे अचानक एजेंडा ही उनका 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 पीछे छूट गया, वो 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 बिल्कुल दरकिनार हो गए। अब सवाल नए उठ रहे हैं।
और दोस्तों, ये जाति का प्रश्न नहीं है। मैं बार बार इस बात को पहले भी कहता रहा हूं और आज भी कहता रहा, कह रहा हूं, ये जाति का प्रश्न नहीं है। जिस भारतीय समाज में, अब जैसे बिहार का आंकड़ा मैं आपके सामने मैं रखकर भारत की बात करूंगा, बिहार के जो जातिवार सर्वेक्षण हुआ है उसमें पता चला कि तेरह करोड़ आबादी वाले बिहार में छत्तीस परसेंट, थर्टी सिक्स परसेंट लोग अति पिछड़ा वर्ग से हैं, यानी EBC, extreme backward community. twenty seven percent backward community के हैं, नाइनटीन परसेंट एससी के हैं, one point six eight percent ST के हैं, और सामान्य वर्ग कितना है? पंद्रह दशमलव पांच पांच परसेंट। सवाल यह है कि तिरसठ परसेंट आबादी ओबीसी की है, सिक्सटी थ्री परसेंट, सौ में तिरसठ आदमी बिहार का ओबीसी है। उत्तर प्रदेश में क्या इससे डिफरेंट होगा? madhya pradesh में क्या इससे बहुत ज्यादा डिफरेंट होगा? chattisgarh में क्या इससे बिल्कुल डिफरेंट होगा? हां, मान सकता हूं उत्तराखंड में डिफरेंट होगा इस आंकड़े से, लेकिन जो मेन स्ट्रीम के स्टेट्स हैं क्या वहां पर इतना डिफरेंट होगा? गुजरात का भी देख लीजिए आप, वहां क्यों भी, वहां भी जाति, जातिवार जनगणना हो जाए, पता चल जाएगा कि क्या आंकड़ा है। तो भारत में जो गरीबी है, भारत जो आज भी विश्व गुरु बनने की तमन्ना रखने के बावजूद पिछड़े देशों में शुमार किया जाता है, पिछड़े देशों में आप कह लीजिए अपने को कि फिफ्थ इकॉनमी हो गए हैं हम पूरे विश्व में, लेकिन आपका पिछड़ापन इतना है कि मानव विकास सूचकांक से लेकर स्वास्थ्य में, प्रति व्यक्ति आय में, हर क्षेत्र में आप बहुत पीछे हैं। तो शेखी बघारने से आप बड़े नहीं हो जाएंगे, विकसित मुल्क नहीं बन जाएंगे। इसके लिए असमानता दूर करनी पड़ेगी, गरीबी दूर करनी पड़ेगी। अस्सी करोड़ लोग आज भी सरकारी अनाज पर अपना जीवन भरण कर रहे हैं। तो जिस देश में अस्सी, अस्सी करोड़ लोग जो है सरकारी अनाज पर, राशन पर अपना जीवन भरण कर रहे हैं, आप सोचिए उनकी परचेजिंग पावर क्या होगी, वो विकास की यात्रा में कितना कंट्रीब्यूट कर पाएंगे। तो हमारा यह कहना है कि इस मुल्क को विकसित बनाना है तो जो पिछड़ी जातियां हैं, जो पिछड़े समाज हैं, उनका उन्नयन जरूरी है। भारत के, भारत की समूची आबादी में अगर सबसे गरीब लोग हैं तो वो दलित में, दलित समुदाय में ही हैं। आप दलित समुदाय के अमीरों को मत देखिए, दो चार जो परसेंट होंगे, या एसटी के आप जीरो पॉइंट फाइव परसेंट कथित अमीरों पर मत जाइए, ओबीसी के आप पांच या सात परसेंट अमीरों पर मत जाइए। भारत की समूची आबादी में जो गरीब हैं, जो पिछड़े हैं, जो उत्पीड़ित हैं, वो दलित, आदिवासी, ओबीसी में सबसे ज्यादा है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अमीरों में नहीं, अरे अपर कास्ट में नहीं है, उसमें भी है, लेकिन उनकी संख्या अपेक्षाकृत कम है और वो उत्पीड़न के उस तरह शिकार नहीं होते जैसे दलित, आदिवासी, ओबीसी होते हैं। तो इसलिए भारत नाम के देश को अगर सचमुच विकसित राज्य बनना है, विकसित राष्ट्र बनना है, तो इसके दलित, इसके आदिवासी, इसके ओबीसी, उनको वास्तविक हिस्सेदारी मिलनी चाहिए।
और उनका विकास होना चाहिए। उनका विकास भारत का विकास है। भारत के विकास के लिए, भारत को समृद्ध मुल्क बनाने के लिए अपने देश के दलितों, आदिवासियों और ओबीसी को ऊपर उठाना होगा। इसलिए जातिवार जनगणना जरूरी है। इसीलिए जातिवार सर्वेक्षण जो हुआ है बिहार में, वो एक बहुत अभिनंदनीय कदम है। BJP परेशान है, मौजूदा सत्ता परेशान है, तो उससे अपनी परेशानी को डाइवर्ट करने के लिए, ताकि लोगों को यह न लगे कि इस मुद्दे पर यह भाग रहे हैं और ओबीसी उनसे नाराज न हो जाए, इसलिए उन्होंने तरह-तरह के हथकंडे अपनाने शुरू किए हैं। कहीं लोगों को धरपकड़ हो रही है, कहीं फर्जी मुकदमे उन पर उन पर ठोंके जा रहे हैं, कभी कुछ और मुद्दा दिखाया जा रहा है, कभी कहा जा रहा है कि देखिए दुनिया में सबसे जो आगे बढ़ गया है भारत। अरे दुनिया में भारत आगे बढ़ जाए, इससे ज्यादा, इससे खुशी किसको नहीं होगी? हम सब खुश होंगे, इस, इसी मिट्टी के बने हैं, इसी मिट्टी में मिल जाना है। किसी से देशभक्ति का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। हर देशवासी अपने अपने मुल्क को प्यार करता है। लेकिन ये जो असल मुद्दा आ गया है देश की तरक्की का, उससे भागने के लिए तरह-तरह के चोर दरवाजे खोजे जा रहे हैं। और दुनिया में घटनाएं भी ऐसी घट रही हैं कि टीवीपुरम के जरिए राजनीतिक विमर्श को बदलने की कोशिश हो रही है, ताकि असल मुद्दों पर बात ना हो। लोग देखें कि वहां क्या हो रहा है, उस देश में क्या हो रहा है, वहां हमला हो रहा है, वहां टैंक चल रहे हैं, वहां मिलिट्री कवायद हो रही है। इसी को दिन भर दिखाते रहो, ताकि जो भारत की राजनीति के असल मुद्दे हैं, चुनाव में जो सवाल उठ रहे हैं, उनको जनता न देख पाए। तो इसलिए दोस्तों, बिल्कुल आखिर में मैं कहूंगा कि राहुल गांधी, nitish kumar या जो लोग भी राजनीति के इस प्रश्न को आगे बढ़ा रहे हैं, निश्चित रूप से वो भारत का पक्ष ले रहे हैं। भारत की गरीबी, भारत में असमानता, भारत में विषमता, इसको खत्म करके एक लोकतांत्रिक और सेकुलर और समृद्ध देश बनाने की एक पहल है। और मैं समझता हूं कि इन नेताओं की मैंने अनेक बार आलोचना की है, अनेक बार आलोचना की है, लेकिन इस कदम को बिल्कुल मैं मानता हूं कि ये देशभक्ति का कदम है और देश के हित का कदम है। तो आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।